Hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आपका ranjana ki rasoi vlogs में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सूरन और कच्चे केले की चटपटी सब्जी धनिया पत्ता की ग्रेवी के साथ। उम्मीद करती हूँ पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए चल के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सूरन और कच्चे केले को छोटे छोटे पीसेस में काट लिया है। सबसे पहले मैंने क्या किया, दोनों को साथ में कुकर में डालकर एक सीटी लगाकर बॉईल कर लिया है। ज़्यादा नहीं बॉईल करें, नहीं तो आगे परेशानी हो सकती है। साथ में मैंने धनिया पत्ता, ग्रीन चिल्ली, अदरक लहसुन का पेस्ट बना कर लिया है, जिसका हम बनाएंगे चटपटी ग्रेवी। और मैंने लिया है थोड़े से वन स्पून जितना चीनी, स्वाद अनुसार नमक, हाफ स्पून जीरा, दो दालचीनी का टुकड़ा और हाफ स्पून राई। तेज़पत्ता ऐड करेंगे और सभी को दरदरा कूट लेंगे। मिक्सी जार में रख के दस से बीस सेकेंड के लिए ग्राइंड कर ले। ये देखिए फ्रेंड्स, कूटा हुआ मसाला भी रेडी है। अब हम चलेंगे गैस की ओर। कढ़ाई में डालेंगे तेल और बॉईल किया हुआ सब्जियों को डालकर फ्राई कर लेंगे। हम दोनों को साथ में डालेंगे, सूरन और कच्चा केला दोनों को ही। आप चाहो तो दोनों को अलग-अलग बॉईल कर, सॉरी, फ्राई कर सकते हैं। मैंने इसीलिए बोला था ज़्यादा बॉईल नहीं करना है, नहीं तो फ्राई करने में परेशानी हो सकती है। सिर्फ एक सीटी मीडियम टू हाई फ्लेम पर लगा लें, अपना पसंदीदा शेप में कटिंग करें और फ्राई करें। बहुत अच्छे तरीके से हो जाता है। ये देखिए दोस्तों, कितना अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। तो सब्जी ऑलमोस्ट फ्राई हो गया है। बहुत चटपटी, बहुत हेल्दी और टेस्टी सब्जी बन के रेडी होगा फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो सब्जी हो गया है फ्राई, प्लेट में निकाल लेते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड्स, कितना अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है, अच्छे तरीके से फ्राई हो गया है। अब हम इसी कढ़ाई में ऐड करेंगे थोड़ा सा और तेल, पचफोरना। इजीली मार्केट में भी मिल जाता है, अगर आप चाहो घर में बनाना तो भी बना सकते हैं। सेम क्वांटिटी में जीरा, काला जीरा, मेथी, सौंफ, अजवाइन को मिक्स कर ले, पचफोरना रेडी। करी पत्ता ऐड कर देंगे और पिसा हुआ मसाला, पिसा हुआ मसाला डालकर तीन से चार मिनट भून लेंगे अच्छे तरीके से ड्राई होने तक। एक बार और बोलना चाहूँगी फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि इसी तरीके का सिंपल वीडियो लेके आऊँ तो आपको जल्दी से और स्टार्टिंग में ही देखने को मिल जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, सब्जी भुन गया है।
अब हम इसी में ऐड कर देंगे कूटा हुआ मसाला। अब ऐड कर देंगे कुछ पाउडर मसाला, जैसे कि वन स्पून चाट मसाला, हाफ स्पून हल्दी पाउडर। आप चाहो तो स्किप भी कर सकते हैं। One spoon red chilli powder, half spoon garam masala add कर देंगे और अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब ऐड करेंगे फ्राई किया हुआ सब्जी और सब्जियों को मिक्स करके थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और सब्जियों को अच्छे तरीके से दो से तीन मिनट भून लेंगे मसालों के साथ। देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना अच्छा लग रहा है। बहुत अच्छा हेल्थ टेस्ट के साथ साथ हेल्थ के लिए भी अच्छा है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिएगा। वीडियो पसंद आ रही हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तब देख सकते हैं फ्रेंड्स सब्जी भुन गया है। ऐड कर देंगे अब एक नींबू का जूस। एक मिनट भुनेंगे। आप चाहो तो ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं। ड्राई सब्जी रेडी है। पूरी पराठा, चावल, नान किसी भी चीज़ के साथ एंजॉय कर सकते हैं। अब हम ऐड कर देंगे ज़रूरत जितना पानी। मिक्स करके कवर करके दो से तीन मिनट पका लेना है। अगर आपको ड्राई चाहिए तो पानी नहीं डालना है, ऐसे ही दो से तीन मिनट नींबू का जूस डालकर पका लें और एंजॉय करें। ये देखिए फ्रेंड्स सब्जी बिल्कुल रेडी है खाने के लिए। जब चाहें तब बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। सुबह का ब्रेकफास्ट से लेकर शाम के डिनर तक एंजॉय करने वाला सब्जी है। रोटी, पराठा, नान, चावल किसी भी चीज़ के साथ आप खा सकते हैं। तो सब्जी है बिल्कुल रेडी। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर पसंद आए तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपना अनुभव हमारा हमारे साथ कमेंट करके शेयर कीजिएगा। पक गया है अच्छे तरीके से। अब हम ऐड कर देंगे थोड़े सा धनिया पत्ता।
कवर करके गैस को करेंगे बंद। सब्जी रेडी है। अपनी छोटी सी यूट्यूबर का सपोर्ट करें फ्रेंड्स। इसी तरीके का सिंपल डिलीशियस वीडियो आप लोग के बीच लेके आऊँ और आप लोग एंजॉय कर पाओ। अगर वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक, चैनल को subscribe. Thanks for watching, have a nice day, bye bye. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।